नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही मज़ेदार सी कढ़ी। अब देखो, आप दाल तो हर तरह की बनाते हैं और चावल के साथ खाती हैं, पर आज दाल को थोड़ा सा साइड में रखते हैं और बनाते हैं दही बेसन वाली कढ़ी। ये कढ़ी इतनी बढ़िया लगती है खाने में और बनाने में खूब आसान। वैसे हम कढ़ी बनाना पसंद नहीं करते क्योंकि जब भी इसका गोल बनाते हैं तो बेसन की गुठलियाँ रह जाती है, पर आज एक तरीका बताऊंगी। सबसे पहले मिक्सर ले ले, इसके अंदर एक कप दही डालें, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और दो से तीन चम्मच बेसन डाल दे। साथ ही साथ इसके अंदर एक गिलास पानी डाल दे और इसे ढककर पीस ले। अब पीसने से क्या होगा कि अच्छा, अच्छे से गोल बनेगा, बेसन की कोई भी लम्स, कोई भी गुठलियाँ नहीं रहेगी। उसके बाद गैस को ऑन करके पैन रख दे, एक चम्मच तेल डाल दे। जैसे ही तेल गर्म हो जाए चौथाई चम्मच राई, चौथाई चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग। इसी के साथ इसके अंदर ना आपको डाल देने छः से सात मेथी दाना के दाने, दो बारीक कटे हरी मिर्ची, पाँच से छः कड़ी पत्ते। सभी चीज़ों को हल्का सा भून लेना है। उसके बाद आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल दीजिए और अच्छे से इसे फिर से मिला ले। अब ये दही बेसन का जो पीस के रखा था ना गोल, वो आपको इसके अंदर डाल देना है। साथ ही साथ इसके अंदर आपको दो गिलास पानी डालना है। पानी इसलिए दो गिलास, अभी आपको ज़्यादा लग रहा होगा, पर ये जो दही बेसन है ना, बेसन इसके अंदर डला होता है, पानी आपको ज़्यादा डालना ही पड़ेगा। साथ ही साथ स्वाद के अनुसार नमक डाल दे और अब इसे आपको लगभग छः से सात मिनट के लिए पकाना है। बीच बीच में इस तरह से मिलाते रहना। आप देखेंगे धीरे धीरे ये पकना शुरू हो जाएगी, इसमें उबाल भी आता जाएगा और ये जो कढ़ी है वो गाढ़ी होना शुरू हो जाएगी, थिक होना शुरू हो जाएगी। जब ये पकना शुरू हो जाए तो इसके अंदर थोड़े से धनिया के पत्ते डाल दे और अच्छे से मिला ले। तो लीजिए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं और ये बढ़िया सी हमारी कढ़ी बनकर तैयार है। सच बता रही हूँ, इसका स्वाद इतना बढ़िया है। तो ये टेक्निक ज़रूर अपनाइएगा मिक्सर में गोल को पीसने की। इससे क्या होगा, आपका काम भी फटाफट से हो जाएगा और इस कढ़ी को आप बाजरे की रोटी, चावल सभी के साथ ले सकते हैं। तो ट्राई कीजिए और यहाँ तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.